नमस्कार साथियों, मैं डॉक्टर प्रशांत कुमार लोहिया कॉलेज में व्यावसायिक प्रशासन विषय के संबंध में आज आपको functions of modern finance manager या जिसे हम आधुनिक वित्त प्रबंधक के कार्य कहते हैं या जो आधुनिक वित्त प्रबंधक द्वारा संपन्न की जाने वाली जो क्रियाएँ हैं उनके संबंध में आपको बताने जा रहा हूँ। तो आइए शुरू करते हैं। आधुनिक वित्त प्रबंधक या जिसे हम मॉडर्न फाइनेंस मैनेजर के नाम से जानते हैं, या यूँ कहें कि जो आजकल या जो आज की जो बदलती हुई जो परिस्थितियाँ हैं उनमें जो फाइनेंस मैनेजर के रूप में जो लोग काम करते हैं कंपनियों में या बिजनेस ऑर्गेनाइजेशंस में, उनका जो पद है वो आज किसी भी व्यावसायिक संस्था का जो वित्त विभाग है उसका सर्वोच्च पद माना जाता है और उसकी जो भूमिका है या उसका जो रोल है वो भी बहुत महत्वपूर्ण माना जाता है। क्योंकि आज जो बढ़ती हुई प्रतिस्पर्धा है बाज़ार में या जो वैश्विक स्तर पर जो परिस्थितियाँ निरंतर बदल रही हैं या जो अर्थव्यवस्था में जो निरंतर बदलाव हमें देखने को मिल रहे हैं, इन परिस्थितियों में जो संस्था का वित्त विभाग है या जो संस्था का फाइनेंस डिपार्टमेंट है उसमें काम करने वाले व्यक्ति जो हैं उनकी भूमिका बहुत महत्वपूर्ण हो गई है। और इस संदर्भ में हम ये बात कह सकते हैं कि जो आज कंपनियाँ हैं उनमें या जो बड़ी-बड़ी कंपनियाँ हैं उनमें एक जो पद है वो इस रूप में भी दे दिया गया है कि उसे संचालक वित्त के रूप में भी कहा जाता है। जो संचालक मंडल या बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स होते हैं कंपनियों में, तो जो बोर्ड है उसमें भी उनकी जो भूमिका है वो भी काफ़ी महत्वपूर्ण हो गई है। तो व्यवसाय में जो प्रतिस्पर्धा निरंतर बढ़ती जा रही है उसके संबंध में हम वित्त प्रबंधक का जो दायित्व है हम ये कह सकते हैं कि वह बहुत विस्तृत हो गया है और बहुत जटिल भी हो गया है, क्योंकि उसकी उसके द्वारा जो संपन्न की जाने वाली क्रियाएँ हैं उसके लिए उसे बहुत अधिक, जिसे हम कहें कि बहुत अधिक विश्लेषण, बहुत अधिक जो दूरदर्शिता पूर्वक जो निर्णय हैं उसके द्वारा लिए जाने होते हैं, इसलिए उसकी भूमिका बहुत महत्वपूर्ण है। तो हम इस वीडियो के माध्यम से ये समझेंगे कि किस प्रकार से उसे अपनी क्रियाएँ संपन्न करनी होती हैं। तो वित्तीय प्रबंधक के द्वारा या जो आधुनिक वित्त प्रबंधक है, फाइनेंस मैनेजर जो है, उसके द्वारा अपने जो अर्जित ज्ञान है या उसके पास जो भी संसाधन या सूचनाएँ होती हैं या जो उसका अनुभव है या जो उसकी बुद्धि या विवेक है, उसके आधार पर उसे वित्तीय नियोजन करना होता है। ये बहुत महत्वपूर्ण क्रिया मानी जाती है। वित्तीय नियोजन का तात्पर्य होता है फाइनेंशियल प्लानिंग, अर्थात इसमें वित्त प्रबंधक को वह योजना बनानी होती है या नियोजन इस प्रकार से करना होता है कि जो भी संसाधन, वित्तीय संसाधन उस संस्था के पास उपलब्ध हैं, उनके संबंध में उसे कार्य करना होता है। तो वित्तीय नियोजन में मुख्यतः हम जो पूंजी के स्रोत होते हैं या जो कैपिटल स्ट्रक्चर है, कैपिटल की हमारी कितनी रिक्वायरमेंट्स हैं और कहाँ कहाँ से हम कैपिटल एक्वायर कर सकते हैं, इनसे संबंधित जो काम है उसे निश्चित करने होते हैं। साथ ही साथ उसे ये भी देखना होता है कि किन किन क्षेत्रों में और जो है और भुगतान की स्थिति उत्पन्न होती है अथवा हो सकती है। तो एक वित्तीय जो प्रबंधक है उसे संस्था में जितनी भी पूंजी है उस पूंजी का कितना हिस्सा विनियोग विनियोग के लिए उपलब्ध हो सकता है या हो, होना चाहिए, उसके संबंध में भी उसे निर्णय लेने होते हैं। इसी प्रकार से जो वित्तीय प्रबंधक है उसे कोष या फंड्स जिसे हम कहते हैं उसके संबंध में भी उसे निर्णय लेने होते हैं। उसे यह पता करना होता है कि कोषों की प्राप्ति कहाँ से होगी और किस प्रकार से जो फंड्स हैं उनका अलॉटमेंट होगा। इस संबंध में भी उसे समय समय पर महत्वपूर्ण निर्णय लेने होते हैं। वित्त प्रबंधक किसी भी व्यावसायिक संस्था का संचालन करने के लिए, किसी भी व्यावसायिक संस्था के विकास और विस्तार के लिए उसके द्वारा जो उसके माध्यम से जो फंड्स हैं उनका अप्रोप्रिएशन किया जाना होता है, अर्थात उन्हें काम में लिया जाना होता है। तो कोषों की प्राप्ति किस स्रोत से होगी और उसकी कॉस्ट क्या होगी, उसका कॉस्ट बेनिफिट एनालिसिस क्या होगा, ये सारा काम भी FINANCE MANAGER को करना होता है। इसी प्रकार से फंड्स कहाँ कहाँ से आएँगे या कहाँ कहाँ से आ सकते हैं, इसके आधार पर फिर यह निश्चित किया जाता है कि कहाँ कहाँ इन फंड्स को काम में लिया जाना है। तो इसके लिए भी प्राथमिकताएँ निश्चित होती हैं कि भाई जो उस काम को पहले प्रायोरिटी देनी होती है जो बहुत महत्वपूर्ण होता है। और साथ ही साथ जो व्यावसायिक संस्था की आवश्यकताएँ हैं उन्हें भी हमें सुनिश्चित करना होता है कि कहाँ फंड्स की आवश्यकता ज़्यादा है ताकि वहाँ पर फंड्स का प्रॉपर एलोकेशन किया जा सके। इसी प्रकार से फंड्स को कितनी मात्रा में काम में लेना है, किस प्रकार से काम में लेना है, इसका जो निर्णय है वह भी किसी भी व्यावसायिक संस्था का जो वित्त प्रबंधक है उसके द्वारा लिया जाता है। तो ये एक बहुत महत्वपूर्ण कार्य माना जाता है, अर्थात फंड्स कहाँ से कहाँ से आने हैं और किन किन क्षेत्रों में फंड्स को काम में लिया जाना है, अर्थात इनका अप्रोप्रिएशन कैसे करना है, तो ये सब काम भी वित्त प्रबंधक करता है। इसी क्रम में।
जो मॉडर्न FINANCE MANAGER है उसके द्वारा संस्था की जो संपदा है या जिसे हम वेल्थ कहते हैं उसको भी मैक्सिमाइज करने का काम किया जाना चाहिए या किया जाता है। संपदा को मैक्सिमम करने का मतलब ये है कि किसी, मान लीजिए कोई कंपनी है तो उसमें जितने अंशधारी हैं अथवा जो उसके स्वामी हैं या ऑनर हैं या किसी बिजनेस ऑर्गेनाइजेशन के जो ऑनर हैं, उनको, उनके द्वारा जो अंश खरीदे गए हैं या जितनी पूंजी का विनिवेश किया गया, सॉरी विनियोग किया गया है, उसके, उसकी जो मार्केट वैल्यू है उसमें बढ़ोतरी होनी ज़रूरी होती है। अर्थात जो मार्केट कैपिटलाइजेशन है वो यदि नहीं बढ़ रहा है तो इसका मतलब है कि वेल्थ जो है वो मैक्सिमाइज नहीं हो रही है। तो वित्त प्रबंधक को वो सारे प्रयास करने होते हैं जिससे किसी भी कंपनी के जो अंश हैं उनका जो मूल्य है उसमें बढ़ोतरी हो। साथ ही साथ वित्त प्रबंधक संस्था की लाभांश नीति, अर्थात जिसे हम डिविडेंड पॉलिसी कहते हैं कि भाई लाभांश किस रूप में बांटा जाएगा या लाभांश किस रूप में निश्चित किया जाएगा, वो भी उसे निर्धारित करना होता है। और जो कंपनी के अंशों का जो बाजार मूल्य है वह संस्था की लाभांश नीति से प्रत्यक्ष रूप से प्रभावित होता है। इसलिए ये चीज़, इसलिए ये जो घटक है इसके संबंध में भी वित्त प्रबंधक को महत्वपूर्ण निर्णय लेने होते हैं। इसी प्रकार से बहुत सारे काम ऐसे होते हैं जिन्हें कानूनी रूप से भी करना अनिवार्य होता है। तो कोई भी व्यावसायिक संस्था में जो क्रियाएँ संपन्न की जाती हैं या जो संस्था में नीतियाँ निर्मित की जाती हैं, वे सभी किसी न किसी भारत में बने किसी न किसी कानून से निश्चित तौर पर प्रभावित होती है। तो जितने भी व्यापार या व्यवसाय से जुड़े कानून हैं, जैसे मान लीजिए अनुबंध अधिनियम है, कंपनी अधिनियम है, इसी प्रकार से मजदूरी भुगतान अधिनियम है या प्रतिस्पर्धा अधिनियम है, सूचना प्रौद्योगिकी, बहुत सारे ऐसे कानून बने हुए हैं हमारे देश में जो कि व्यापार और व्यवसाय को प्रभावित करते हैं। और इसी प्रकार से जो टैक्सेशन से जुड़े हुए जो लॉ बने हुए हैं वे भी इसमें महत्वपूर्ण हैं। तो FINANCE MANAGER को ये भी ध्यान रखना होता है कि कौन-कौन से लीगल जो रेस्पॉन्सिबिलिटीज़ हैं या कौन-कौन सी वैधानिक जिम्मेदारियाँ हैं जो कि उसे पूरी करनी है। जैसे मान लीजिए टैक्स के संबंध में यदि बात करें तो एनुअली जो या एनुअली या क्वार्टरली जो रिटर्न्स भरी जाती हैं या फिर जो टीडीएस का डिडक्शन होता है। इसी प्रकार से बहुत सारे, जैसे मान लीजिए कंपनियों के संबंध में बात करें तो कंपनियों की मीटिंग्स बुलानी होती हैं, तो ये सब लीगल रिक्वायरमेंट्स होती हैं, तो इनको भी उसे ध्यान में रखना होता है। ख़ास तौर से जो फाइनेंस से जुड़े हुए जो मैटर्स हैं उनमें उसका रोल इम्पोर्टेंट होता है।
इसी प्रकार से कोई भी व्यावसायिक संस्था जो लाभ अर्जित करती है, उसमें से जो अनिवार्य कटौतियाँ हैं वो करने के पश्चात जो लाभ बच जाता है या जो वितरित करने योग्य लाभ होता है, वह लाभ अंशधारियों में और एक निश्चित जिसे हम कहें कि एक निश्चित नीति के आधार पर वितरित करना होता है। और कुछ मामलों में वित्त प्रबंधक कुछ लाभ की कुछ जो मात्रा है, वह व्यापार और व्यवसाय के विकास और विस्तार के लिए और उसको रिटेन भी कर सकता है, अर्थात रोक सकता है। और ये सारे काम करते समय प्रत्येक वित्त प्रबंधक को अपने विवेक का, अपने ज्ञान का या जो उपलब्ध सूचनाएँ हैं या जो भावी जो पूर्वानुमान है उसके आधार पर उसे करना होता है। साथ ही साथ उसे जो अर्थव्यवस्था में जो आने वाले उच्चावचन या जो जो तेजी अथवा मंदी की जो स्थितियाँ हैं, उन पर भी उसे ध्यान रखना होता है। इसी प्रकार से व्यापार और व्यवसाय की जो लाभ हैं, उनका मैनेज करना या मैनेजमेंट ऑफ प्रॉफिट्स हम यदि कहें तो ये सारा काम भी वित्त प्रबंधक का होता है। तो आज की जो बढ़ती हुई प्रतिस्पर्धा के संदर्भ में यदि हम बात करें तो वित्त प्रबंधक का दायित्व सीमित नहीं है, बल्कि विस्तृत है और जटिल भी है, क्योंकि ये काम आसान नहीं है। लेकिन ये है कि यदि वित्त प्रबंधक अपनी विवेक, अपनी दूरदर्शिता, बुद्धि, ज्ञान, चातुर्य और जो उपलब्ध संसाधन और सूचनाएँ हैं उनके आधार पर यदि निर्णय लेता है तो वो सफल हो सकता है। तो थैंक यू वेरी मच. अभी हम इसको यहीं पर क्लोज़ करते हैं।